नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ जायसवाल सर, आप सभी का स्वागत अभिनंदन है। आज के Paper Analysis की बात करेंगे बाई जायसवाल सर। जी हाँ, आज का पेपर बहुत ही टफ आया है और हाई स्कोर की बात करेंगे तो अभी तक जितना सुन देख आप लोगों से फीडबैक के माध्यम से मिला है तो हाई स्कोर की भी बात करेंगे और सभी पूरा निचोड़ टॉपिक की बात करेंगे, किस किस टॉपिक से किस टाइप के प्रश्न पूछे गए हैं, बाल विकास के, पर्यावरण के, ठीक है, आपके गणित की बात करेंगे, संस्कृत की बात करेंगे, हिंदी की बात करेंगे, ठीक है। और प्रैक्टिस पेपर चल रहे हैं, सभी लोग आई बटन पे यहाँ पे लिंक दे दीजिए, जरूर ज्वाइन कीजिएगा और इसके अकॉर्डिंग ही प्रैक्टिस पेपर कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो चलिए 13 मार्च पेपर का एनालिसिस जान लेते हैं। आपके बाल विकास में सर्वप्रथम क्या पूछा गया। जी हाँ, सभी कमेंट कर दीजिएगा, जितने शिक्षक बंधु हैं शिक्षक भर्ती में सिलेक्शन पाना चाहते हैं सभी परिवार से जुड़ जाइएगा, टीटी परिवार से जुड़ जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जी हाँ, पहले हम टॉपिक बाल विकास की बात करेंगे। आज बाल विकास थोड़ा टफ लेवल आया था और बाल विकास की बात करें, अगर जिसको ने पढ़ा होगा तो उसका बन जाएगा। जी हाँ, इस तरह से आज बाल विकास पूछा गया है। आज के प्रश्न तर्क से संबंधित पूछे गए थे, तर्कात्मक सोच से संबंधित प्रश्न पूछे गए थे। थार्नडाइक से आज दो प्रश्न पूछे गए हैं, थार्नडाइक के नियम से संबंधित, एक अभ्यास के नियम से और एक और आया था। तो थार्नडाइक के सभी लोग पता होगा दो नियम दिए थे, एक था गॉड, एक मुख्य नियम जो तीन नियम होते हैं, अभ्यास का, तत्परता का, प्रभाव या परिणाम का नियम। दूसरा होता है गौण नियम जो पांच नियम है। तो ये थार्नडाइक महोदय जी के नियम पढ़ लीजिएगा। जीन पियाजे जी से आज पूछा गया है और जीन पियाजे जी से उनके जो चार महत्वपूर्ण उन्होंने बताया है, संज्ञानात्मक विकास की बात करेंगे, प्रकार बताए हैं, उनसे अंदर से पूछा गया है। जी हाँ, जीन पियाजे जी की चार अवस्थाएं जो बताई हैं उनके अंदर से पूछा गया है, चार अवस्थाओं में क्या क्या कैसी क्रियाएं होती हैं, ठीक है, उनसे संबंधित आज पूछा गया प्रश्न है। और एक प्रश्न जीन पियाजे जी से आया है, बुद्धि से संबंधित दो प्रश्न आज पूछे गए हैं और एक प्रश्न जॉन डीवी से भी आया है। जी हाँ, जॉन डीवी से आया हुआ है। और आज में ये दो परिभाषाएं पूछी गई हैं, यानी कथन जो है ये पूछे गए हैं। इतना जो है आप लोगों के फीडबैक के माध्यम से पता चला है। और जितना भी बाल विकास के हम प्रैक्टिस पेपर कर रहे हैं, कर चुके हैं, और आप लोगों से फीडबैक के माध्यम से पता चला कि बाल विकास जितना कर रहे हैं लगभग दोस्तों सत्तर प्रतिशत जो है प्लस क्वेश्चन वहीं से आ रहे हैं या उनसे रिलेटेड आ रहे हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद सभी शिक्षक बंधुओं का फीडबैक करने के लिए। तो ये था बाल विकास का चैप्टर। देखिए पर्यावरण के चैप्टर की बात करें, आज कुछ अचंभित करने वाला प्रश्न आए हुए हैं, चैप्टर आए हुए हैं। और अचंभित करने वाला यह है कि अंतिम से केवल दो प्रश्न आए हुए हैं और इस तरह के प्रश्न आए कि लोगों को याद ही नहीं है, ठीक है। तो एक खाद्य श्रृंखला से प्रश्न अब आ रहे हैं, धीरे धीरे सिलेबस की तरफ गाड़ी चलती जा रही है। और एक ग्रह से प्रश्न आया हुआ है और कोविड नाइन्टीन से भी एक प्रश्न आया हुआ है आज। जी हाँ, कोविड नाइन्टीन का नाम कोविड नाइन्टीन क्यों रखा गया है, इस तरह का प्रश्न आज पूछा गया है।
जलोढ़ मिट्टी कौन से क्षेत्र में पाई जाती है, यह प्रश्न आया गया है। तो देखिए जलोढ़ मिट्टी की बात करें तो जलोढ़ मिट्टी प्रकृति से यह एक उपजाऊ मिट्टी होती है। उत्तरी भारत में जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। यह तीन मुख्य नदियों द्वारा लाई जाती है, सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र। इसलिए हम समझ सकते हैं कि यह मिट्टी राजस्थान के उत्तरी भाग, पंजाब, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल तथा असम के आधे भाग पर पाई जाती है। एक यह प्रश्न आया हुआ था कि एक जून को कौन सा दिवस मनाया जाता है, तो एक जून को एक जून को जो है विश्व दुग्ध दिवस के साथ ही अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर माता पिता का वैश्विक दिवस मनाया जाता है। जी हाँ, दुग्ध दिवस भी मनाया जाता है एक जून को, और साथ ही साथ अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देखा जाए तो माता पिता का जो है वैश्विक दिवस भी मनाया जाता है एक जून को। ठीक है, वर्ष 2012 में संयुक्त राष्ट्र ने इस दिन को मनाने की घोषणा की थी। किसके? माता पिता के वैश्विक दिवस की बात करेंगे। और इस दिन के जरिए प्रत्येक व्यक्ति अपने माता पिता को उनके लिए किए कार्यों के लिए धन्यवाद देते हैं। तो ये था आपके पर्यावरण ईवीएस के जो संबंधित जो महत्वपूर्ण टॉपिक थे, इन टॉपिक्स पर जो है प्रश्न पूछे गए हैं। और अगर ईवीएस के ज़्यादा टॉपिक लोगों को पता नहीं है कि क्या है, लेकिन अंतरिक्ष से प्रश्न आया हुआ है, खाद्य श्रृंखला से प्रश्न पूछा जा रहा है, जलोढ़ मिट्टी कौन से क्षेत्र में पाई जाती है ये प्रश्न आया हुआ है, एक जून को कौन सा दिवस मनाया जाता है, और ग्रह से एक प्रश्न आया हुआ है, कोविड नाइन्टीन से एक प्रश्न आया हुआ है। और इसके अगर पेडागॉजी की बात करें तो पर्यावरण पेडागॉजी में वंशानुक्रम से प्रश्न आया हुआ है और वातावरण, ठीक है, तो वंशानुक्रम वातावरण से पेडागॉजी के प्रश्न आए लगभग जिस तरह से सिलेबस में दिया गया है कंसेप्ट और पेडागॉजी के, तो वैसे प्रश्न आ रहे हैं। और पर्यावरण में इतने कठिन नहीं थे, अगर आपने पढ़े होंगे तो ऑलरेडी आप लोग कर लेंगे। ठीक है, अब बात करते हैं आपके गणित भाषा की बात करेंगे। गणित में देखिए आज थोड़ा गणित का जो पार्ट है, लेवल है, वो थोड़ा हाई किया गया है। जी हाँ, गणित का आज थोड़ा हाई किया गया है। जियोमेट्री से दो प्रश्न आए हुए हैं, त्रिभुज, वृत्त, क्षेत्रफल, वर्ग हो गया तो क्षेत्रफल और वर्ग से आज प्रश्न आया हुआ है। ज्यामिति, बीजगणित से प्रश्न आए हुए हैं, सरलीकरण से दो या तीन प्रश्न आए हुए हैं और अनुपात से आपके दो प्रश्न आए हुए हैं। तो दे लगातार देख रहे हैं आयु से संबंधित आज प्रश्न आया हुआ है। जी हाँ, आयु से संबंधित दो या तीन प्रश्न आज आए हुए हैं, कल ज़्यादा नहीं आए थे लेकिन आज दो या तीन प्रश्न आयु से संबंधित आए हैं। तो आयु पढ़ लेना है, टॉपिक क्लियर कर लेना है, जितने टाइप दो या तीन टाइप के प्रश्न बनते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा चार या पाँच प्रश्न टाइप के। ठीक है, जियोमेट्री पढ़ लेना है और वर्ग, त्रिभुज, वृत्त, व्यास, चतुर्भुज, क्षेत्रफल, ठीक है, ये पढ़ लेना है। ज्यामिति, बीजगणित की बात कर लेंगे, पढ़ लेना है आपके, ठीक है, समीकरण वाले। और सरलीकरण, सिम्प्लीफिकेशन पढ़ लेना है, दो या तीन प्रश्न आएंगे बोर्ड मास रूल के अकॉर्डिंग। और अनुपात, अनुपात वाले पढ़ लीजिएगा, अनुपात से आज दो प्रश्न पूछा गया है। ठीक है, तो ये टॉपिक था। और मैथ्स में अगर पेडागॉजी की बात करें तो आगमन से प्रश्न आया हुआ है, निगमन से प्रश्न आया हुआ, विश्लेषण। जी हाँ, पेडागॉजी में आगमन, निगमन और विश्लेषण चैप्टर को आपको पढ़ लेना है। तो ये तीन प्रमुख चैप्टर थे आपके। इसके बात करेंगे हिंदी में।
देखिए हिंदी में आपके अपठित गद्यांश और पद्यांश आया हुआ था। पंद्रह प्रश्न आपके लगभग ग्रामर के थे, जिनमें से सात आठ प्रश्न सात आठ प्रश्न करके ऐसे आए हुए थे और पंद्रह प्रश्न पेडागॉजी के प्रश्न थे। और ग्रामर में विलोम, पर्यायवाची, समास जो है पूछा गया है। छंद छंद और कारक आज नहीं पूछा गया है, कहा कहावतें भी नहीं पूछा गया है, लोकोक्ति पूछा गया है। क्या क्या पूछा गया है? लोकोक्ति। देखिए संधि में आज अगर बता दें, संधि में जो है आपके संधि पूछी गई है। हिंदी में क्या पूछा गया है? संधि आई हुई है। और संधि का शब्द बता देते तथैव। क्या पूछा गया है संधि में? तथैव का उस जो गद्यांश पद्यांश में आया हुआ था, तथैव का संधि पूछा गया है। और समास में कर्मभूमि, जी हाँ, कर्मभूमि में कौन सी समास होगी, आज यह आपका प्रश्न जो है आया हुआ है। तो देखिए ये आपके गद्यांश पद्यांश से ही प्रश्न होते हैं। और देखिए तो क्या क्या पूछा गया है, संधि, समास और पर्यायवाची हिंदी में पूछा गया है। और समास में एक आचार विचार वाला भी आया हुआ है कि आचार और विचार का समास बताइए, तो सब सभी को पता होगा दोनों पद जब प्रधान होते हैं तो कौन सा समास होता है, द्वंद्व या द्विगु होता है। द्विगु संख्यावाचक में होता है, द्वंद्व समास जब दोनों पद प्रधान होते हैं। एक शीर्षक से प्रश्न आया हुआ वीर का कोई दिया गया था, उसमें शीर्षक पूछा गया था, ठीक है। और पेडागॉजी में दृश्य शब्द से आपके पेडागॉजी आई हुई है, भाषा अर्जित करना, अनुकरण विधि, प्रयोग विधि, दृश्य शब्द, इससे आपके पेडागॉजी पूछी गई है। तो ये कंसेप्ट आपको क्लियर कर लेना है। संस्कृत की बात करें, संस्कृत में संधि समास पूछा गया है, लकार और पुरुष पूछा गया है। ये चार चैप्टर क्लियर कर लीजिएगा। जी हाँ, संस्कृत में संधि पूछी गई है और पर्यायवाची पूछा गया है, विलुप्त का पर्यायवाची पूछा गया है। एक लकार आया हुआ था कि उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष ऐसा कुछ दिया है, ठीक है, तो पुरुष भी पूछा गया है, लकार पूछा गया है, वचन पूछे गए हैं, ठीक है। और बच्चे जो है किस तरह से पाठन का आ, का करते हैं या कराना चाहिए, संस्कृत में से कुछ पेडागॉजी आई हुई है। और संस्कृत में लगभग पेडागॉजी पंद्रह की पेडागॉजी थी और पंद्रह के आपके अपठित पद गद्यांश और पद्यांश पूछे गए हैं। तो ये चैप्टर संस्कृत में क्लियर कर लीजिएगा, ग्रामर पोर्शन और पेडागॉजी की हम बात कर चुके हैं। और एक मैथ्स की भी बात कर चुके हैं। मैथ्स में एक आया था कि त्रिभुज जो जिस त्रिभुज की तीनों भुजाएं समान नहीं होती तो उसे क्या कहते हैं, ऐसा कुछ आया हुआ था प्रश्न, ठीक है। और ज्यामिति, बीजगणित, परिमाप से भी प्रश्न आए हुए थे, तो ये चैप्टर पढ़ लीजिएगा। और दो वर्गों का क्षेत्रफल दिया गया था और तीसरे वर्ग के क्षेत्रफल का परिमाप बताना था, कुछ ऐसे प्रश्न आए हुए हैं आज, ठीक है। तो लगभग समथिंग प्रश्न आए हुए हैं। और आज का जो हाई लेवल अभी अभी तक हमने मिला है एक सौ नौ और एक सौ बारह मिले हैं आज के हाई स्कोर। अगर इससे भी ज़्यादा किसी को हो तो कमेंट कीजिएगा ज़रूर, जी हाँ कमेंट कीजिएगा। टेलीग्राम से ज़रूर जुड़ें, नोट्स पीडीएफ फाइल वहाँ पे प्राप्त करें। टेलीग्राम से एनालिसिस डेली करते हैं, वहाँ पे भी चैप्टर क्लियर करते हैं। अगर आपने टीटी फैमिली, अपने परिवार टीटी फैमिली को इंस्टाग्राम, टेलीग्राम पर, फेसबुक पेज पर फॉलो नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि आने वाली क्लासेस टीटी जगह, चाहे सी टेट की बात करें, रीट की बात करें, यूपी टेट की बात करें, फिर mptet के पेपर की बात करें, केवल एक टीटी फैमिली है। जी हाँ, चलिए दोस्तों जल्दी मिलते हैं आपके अगले प्रैक्टिस पेपर पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम।